बिहार में हो रहे हैं एक लाग सतर हजार चार सो एक सट पदो के सापेक्च अन्य राजे के अभिर्थियों पर बिहार राजे सरकार में विशेश सचिव के द्वारा एक प्रेस कॉन्फरेंस के मादम से ये पब्लिक डोमेनिन में सूचिना दी गई कि जो 40% अन्रिजर्व की स सब्जेक्ट को अगर आप मिलाएंगे तो समाने के लिए जो सीटे बचेंगी वो लगबग 16,000 के आसपास बच रही है और 16,000 जो आप देख रहे हैं वो मेल का देख रहे हैं इसके अलबा महिला की जो 50% सीटे रिजर्व हैं तो जो अन्रिजर्व के लिए 40% सीटे बच रह आता है तो आप महिला और पुरुष दोनों की सीटों को जोड़ करके देखें तो 15,947 आपको पुरुष में देखेगा और महिला का 16,000 जो आप जोड़ेंगे तो 32,000 की सीटों के आसपास आता है जो की 80,000 का 40% को रिप्रिजेंट करता है तो अब मैं समझता हूं कि जो भी पुछना दे दी गई उससे पहले जिस प्रकार से बिहार में अभिर्तियों के द्वारा धर्ना प्रदर्शन और पूरा पुर्जोर विरोध किया गया था कि अनराजे के अभिर्तियों को रोका जाए और नियमावली में पुना जो डोमेसाइल नीती है उसको लागू किया जा और अनराजे के अभिर्तियों को मौका ना दिया जाए लेकिन राजे सरकार के इस पश्टी करण के बाद से अब चीज़े इस पश्ट हो चुकी है कि राजे सरकार समविधान के आर्टिकल 16-2 के अगेंस्ट में ना जा करके उसको फॉलो करते हुए अनराजे के अभिर् को 10% या फिर 5% सीटे दे सकती है बाकी जो सीटे बचेंगी लगबग 35% या फिर 30% वो बिहार के जनरल कैंडिडेट के लिए रिजर्व रख सकती है इस प्रकार से पहले भी भर्तियों में देखने को मिला है कि अनराजे के अभिर्तों के लिए 5-10% सीटों को रखा जाता है बाकी की सीटे बिहार के जनरल कैंडिडेट के लिए रखा जाता है अब चुकि प्रेस कॉन्फरेंस के मादम से ये चीज़े इस पश्ट नहीं हुई है और इसलिए बिहार के अभिर्ती अब इस मामले को कोट मिले जा रहे हैं कि अनराजे के अभिर्तों को आप मौका दीज पचास प्रतिसात के लिए और दस प्रतिसात EWS के लिए इसके अलावा जो बिहार के निवासी हैं और जनरल कैटिगरी से बिलॉग कर रहे हैं वो तो बिलकुल एकतरी के से अनराजे के अभिर्ती के तरह से आप देखेंगे कि 40 प्रतिसात पर सब फाइट कर रहे हैं प्रतिसात के अनराजे के अभिर्तों को मौका दे सकती है तो इस प्रकार का पहले भी मैं आपको सिच्वेशन बता चुका हूँ एक डेडिकेटेड वीडियो में कि इस प्रकार के मामले आपको कोर्ट में देखने को मिलेंगे और वहीं आप मामला कोर्ट में जा रहा है जै इस प्रकार के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद भगवान करें आपका दिन शूब हो